Hello guys, welcome back to this channel. So guys, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों के पास Vivo V fourteen E five G mobile phone और आप अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock setting का यूज़ करना चाहते हो, आप अपने फ़ोन में जो fingerprint lock होता है उसे सेट करना चाहते हो, तो आप किस तरीके से इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock को सेट करके उसका यूज़ कर सकते हो। आज के इस वीडियो में आप लोग को इसकी जो सेटिंग होती है उसके बारे में बताने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल एंड नॉलेजफुल होने वाला है। इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में fingerprint lock को लगाने के लिए सबसे पहले जो फ़ोन की सेटिंग होती है उसे ओपन करना होगा। आप जैसे ही फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको जो फ़ोन की सेटिंग होती है वो ओपन होकर शो होने लग जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्वाइप करके नीचे आना होगा। नीचे आते ही आपको एक ऑप्शन होगा सिक्योरिटी का, तो ये जो सिक्योरिटी का ऑप्शन है आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा fingerprint का, तो इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी होम स्क्रीन का आपका लॉक होगा उसे दे देना होगा। इसे देने के बाद यहाँ पर नीचे एक स्टार्ट एनरोलमेंट का बटन होगा, तो इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फिंगर को यहाँ पर सिंपल से कुछ इस तरीके से स्कैन करा लेना होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं स्कैन करा, जब पूरी तरीके से स्कैन हो जाएगा तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा जिसमें आपको नीचे एक डन का बटन होगा। तो आपको ये जो डन का बटन होता है इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप जैसे डन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो ऊपर अनलॉक वाला बटन होता है वो यहाँ से ऑन हो जाएगा। ऑन होते नीचे fingerprint वन लिखा आएगा और यहाँ पर fingerprint सेट हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपको दूसरे फिंगर को भी स्कैन करना है, यानी एक फिंगर स्कैन हो गया, अब दूसरे को भी यहाँ पर सेट करना है, तो यहाँ पर नीचे आपको ऐड fingerprint का एक और ऑप्शन होगा यहाँ पर fingerprint वन के नीचे, तो आप इस पर क्लिक करके दूसरे फिंगर को भी यहाँ से ऐड कर सकते हो। सो गाइस, कुछ इसी तरीके से आप भी अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock का यूज़ कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर से बताइएगा। Thanks for watching.